करियां कुमार, उदेधराज, जेपियगरवाल. इन में से जेपियगरवाल दिल्ली के पुराने निता, खांटी निता में से एक माने जाते है. उदेधराज जी को पहले बीजेपी ने मैं केंडडिड बना के जतवाद यह था. फिर इस वार कॉंग्रेसपाटी ने बना लिया तो मेरे और भी रिजन से लेकिन बेसिक रिजन नहीं था तो मेरा मैंने इसमें पॉइंट आउट भी किया है कि हाइकमान का परोगर्टिव है वो जिसको मरजी डिकर दे और मैं मेरे और दिल्ली के कारेकरता के व्यूज अलग हो सकते हैं इन उमीदवारों के वारे में और मेरा एज़ा परदेश कॉंग्रेस कमेटी का अध्यक्ष होने के नाते मेरा काम था उस व्यूज को लोगों के हाइकमान के आगे रखना और मैंने रखे भी उसके बाद हाइकमान का पेरोगर्टिव है वो जिसको टिकर देना चाहते हैं तो और एज़ा पार्टी सोलजर प पी-सी-सी को इनफॉर्म तो कर दीजिए उमीदवार कौन है आप पी-सी-सी-सी प्रेजिड़न आप आपको पता ही नहीं था कि इनकी जैसे मीडिया में और लोगों को पता लगा ऐसे मुझे पता लगा कि कौन उमीदवार है मैंने का चलिए वो भी कोई बात नहीं है इट एक introduction press conference ती जहां से problem शुरू होती है उस introduction press conference में मैंने तीनों उमीदवार को introduce कराया मीडिया से उस समय कुछ कारे करता परदेश Congress Committee में नहरे लगाते हुए आ गए एक उमीदवार के खिलाफ तो मैंने उस समय press conference में ये play भी किया भी कि अमोमन किसी भी party में इस तरीके से होना कोई खास बात नहीं है जब भी एक उमीदवार सब को तो संतुश नहीं कर सकता तो जब भी किसी को ticket नहीं मिलती है तो वो naturally react करता है और हम तो देश में लोगतंतर की बात कर रहे हैं हमारी अपनी party में लोगतंतर नहीं होना चाहिए तो इसलिए अगर कारे करता आके बोल र इमी़ेटली प्रेस कानफरेंस के बाद जो है मिरे को phone आता है कि इंको बाहर निकाल दीजे सब को किसका बाबरी जी का मैसेज आता है रिटन कि बाहर निकाल दीजे राजकुमार चोहन को निकाल दीजे पार्टी से बाहर निकाल दीजे और अफिस से बाहर निकालने तो बेचारे थे ही आफिस के बाहर तो इनको पार्टी से बाहर निकाल दीजे इसको बाहर निकाल दीजिए उसको बाहर निकाल दीजिए तो मैंने का वह मुझसे तो नहीं हो पाएगा ये मैं कल के आए लोगों के लिए जनरेशनल कॉंग्रिसियों को निकालने को त्यार नहीं हूँ और कल क्या है मतलब ये करिया कुमार और रित्राज ये कल क्या है वे तो मैंने का जनरेशनल कॉंग्रिसियों को निकालने को त्यार नहीं हूँ और मैं ये नहीं कह रहा कि मैं उनको इन्डिसिब्लेन करने को मैं उनका इन्डिसिब्लेन सेने को त्यार हूँ मेरा यह हम उनको नहीं होना चाहिए तो इसलिए मैंने का वे मुझसे नहीं हो पाएगा यह पुछो आप कुछ शनौब लड़ना था क्या कनिया कुमार की सीट पर आप लेके टुनको दे लिए यह बहुत ही एक अलग तरीके का परचार किया जा रहा है मेरे बारे मेरी जो पार्लिमेंट की जो गांधी नगर है वो भी इस दिल्ली में पड़ती है नौर्थ इस में नहीं पड़ती है मैंने तकरीबन एक महीने पहले स्टेटमेंट दे थी कि मैं उमीदवार नहीं हूं और इन्हीं दीपक बवरिया साब ने भी मीडिया में स्टेटमेंट दी थी कि हमारे प्रदेश देख लड़ेगा तो हमें कोई दिक्कत नहीं है तो उस नाते मैंने नहीं स्क्रीनिंग कमिटी ने जो है मेरा नाम कर दिया और मैंने मना किया कि मेरा मैं केंडिडेट नहीं हूं मैंने स्क्रीनिंग कमिटी में भी सीसी में भी मना किया वीवर की सरलता के लिए जिस सीट पर अपना नाम बिड्रॉ कर लिया, कनिया कुमार का नाम कहां से आया, ये तो अपने आप में गुत्थी है, मैं भी नहीं सुल जा पाया हूँ अभी तख, किस की पसंद है कनिया कुमार, अब उपर के लोगों की होगी, उपर में कौन, कौन, आप इशारों में बता दीजे, आरे